हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है syed सौबान और आप देख रहे हैं Jagran Josh डॉट कॉम। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं आज के Current Affairs से, उसका सही जवाब क्या होगा और उससे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? इसका सही जवाब है 24 जनवरी। तो इंटरनेशनल डे ऑफ education कहते हैं, हर साल 24 जनवरी को मनाया जाता है। ये शिक्षा जो है हर व्यक्ति का एक बुनियादी मौलिक अधिकार है, लेकिन अभी भी विश्व में कई बच्चों को बुनियादी शिक्षा प्राप्त करने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है। इस बार अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की जो थीम थी वो थी चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग education. ये साल 2022 के लिए थीम रखी गई थी। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। भारत के निम्न में से किस पूर्व फुटबॉलर एवं कोच का 72 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? सही जवाब है सुभाष भौमिक। भारत के फुटबॉलर सुभाष भौमिक का लंबी बीमारी के बाद 22 जनवरी 2022 को निधन हो गया। वे 72 साल के थे। पूर्व भारतीय मिडफील्डर सुभाष भौमिक साल 1970 में एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली टीम के सदस्य थे। कोलकाता मैदान का उन्हें जोस मारिन्हो कहा जाता था और उन्होंने 19 साल की उम्र में राजस्थान क्लब से अपने करियर की शुरुआत की थी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन।
हमारी वेबसाइट Jagran Josh डॉट कॉम पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
अगला सवाल, भारत में हर साल 24 जनवरी को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका जो सही जवाब है वो है राष्ट्रीय बालिका दिवस, ऑप्शन सी। तो हर साल राष्ट्रीय बालिका दिवस जो है 24 जनवरी को देश भर में मनाया जाता है। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य जो है वो ये है कि देश की लड़कियों को हर लिहाज से अधिक से अधिक सहायता और सुविधाएँ प्रदान की जाएँ। इसके अलावा राष्ट्रीय बालिका दिवस का एक अन्य मुख्य उद्देश्य ये भी है कि लड़कियों के साथ होने वाले भेदभाव को लेकर लोगों को जागरूक किया जाए। पहली बार 24 जनवरी 2009 को देश में राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया था। अगला सवाल, केंद्र सरकार ने इंडिया गेट में अमर जवान ज्योति को स्थानांतरित करके जो है वहाँ पर निम्न में से किसकी प्रतिमा स्थापित अब जो है की जाएगी? तो उसका एक होलोग्राम जो है उसका उद्घाटन कर दिया गया है, लेकिन जो भव्य मूर्ति होगी वो बाद में लगाई जाएगी। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस। तो आपको बता दें केंद्र सरकार ने इंडिया गेट से जो है अमर जवान ज्योति को स्थानांतरित करके अब वहीं करीब में ही सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा की स्थापित करना है। और प्रधानमंत्री मोदी ने ये कहा था कि जब तक नेताजी की ग्रेनाइट की प्रतिमा बनकर तैयार नहीं हो जाती है तब तक उस स्थान पर उनकी एक होलोग्राम प्रतिमा लगाई जाएगी। रिपोर्ट के अनुसार इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो ग्रेनाइट की प्रतिमा लगाई जानी है वो 28 फुट ऊंची और 6 फुट चौड़ी होगी और उसे इंडिया गेट पर उसी स्थान पर लगाया जाएगा जहां पर कभी ब्रिटिश राजा जॉर्ज पंचम की प्रतिमा हुआ करती थी। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। इंग्लैंड के किस पूर्व बल्लेबाज ने तत्काल प्रभाव से काउंटी टीम के हेड कोच का पद जो है वो छोड़ दिया है? सही जवाब है विक्रम सोलंकी। तो इंग्लैंड के पूर्व बल्लेबाज विक्रम सोलंकी ने तत्काल प्रभाव से काउंटी टीम के हेड कोच का जो पद था वो छोड़ दिया। बताया जा रहा है कि Vikram Solanki Indian Premier League में नई फ्रेंचाइजी अहमदाबाद के साथ जुड़ सकते हैं। सोलंकी पहली बार साल 2013 में जो है एक खिलाड़ी के रूप में शामिल हुए थे और सभी फॉर्मेट में 2400 रन बनाए उन्होंने। उन्होंने साल 2016 में रायन पटेल, ओली पोप और अमर विरदी को बेहतरीन खिलाड़ी बनाने के लिए एक कोच के रूप में अहम भूमिका निभाई थी। अगला सवाल, नेताजी रिसर्च ब्यूरो ने जापान के किस पूर्व प्रधानमंत्री को नेताजी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है? सही जवाब है ऑप्शन बी शिंजो आबे। तो नेताजी रिसर्च ब्यूरो ने जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को नेताजी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है। कोलकाता में जापान के महावाणिज्य दूत ना, नाकामुरा युताका ने आबे की तरफ से ये सम्मान प्राप्त किया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर उनके एल्गिन रोड स्थित आवास पर एक कार्यक्रम में ये सम्मान दिया गया। अब वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था, प्रतिवर्ष किस तारीख को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है? सही जवाब ऑप्शन ए 19 जनवरी। तो एनडीआरएफ के जो स्थापना दिवस है वो 19 जनवरी है। तो एनडीआरएफ की स्थापना साल 2006 में आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत 6 बटालियनों के साथ की गई थी। वर्तमान में एनडीआरएफ में 12 बटालियन हैं, जिनमें बीएसएफ और सीआरपीएफ से तीन-तीन तथा सीआईएसएफ, एसएसबी और आईटीबीपी से दो-दो बटालियन हैं एवं इसकी प्रत्येक बटालियन में एक हज़ार एक सौ उनचास सदस्य हैं। अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। केंद्र सरकार ने हाल ही में किस राज्य के मंगलुरु के गजीमेंट में एक प्लास्टिक पार्क जो है बनाने की मंजूरी दे दी है?
आपके ऑप्शंस हैं तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, असम। सवाल में ही जवाब छुपा है। अब अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए और वीडियो लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब भी कीजिए और देखते रहिए Jagran Josh डॉट कॉम।